Welcome back to my YouTube channel YONEEK CLASSES. तो देखिए, अभी तक हमने पोल साइंस का जो sample paper है उसका जो क्वेश्चन 31 है ये हमने ये वाला कर लिया था। अब इसका जो और है वो हमें करना है। तो इसके और वाला क्वेश्चन में पूछ रखा है, इंदिरा गांधी की अगुवाई में कांग्रेस पार्टी को 1971 के लोकसभा चुनाव में शानदार सफलता प्राप्त करने के प्रमुख कारणों को स्पष्ट करना है। यानी कि जो इंदिरा गांधी के टाइम पर 1971 में जो चुनाव हुए थे लोकसभा के, उसमें इंदिरा गांधी को इतनी बढ़िया जो सफलता है चुनावों में वो कैसे प्राप्त हुई थी, उसके कारणों को हमें बताना है। अब देखिए, इसके कारण यहाँ पर लिख रखे हैं। सबसे पहला कारण आता है, जो इंदिरा गांधी है उसने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। 1971 में जो चुनाव हुए थे उस समय जो इंदिरा गांधी थी उनके द्वारा क्या है, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। और इसका जो नाम है, इस नारे को इतना प्रसिद्धि प्राप्त हुई थी और इससे जितने भी लोग हैं, क्योंकि तो गरीबी हमारे देश का एक मुख्य कारण रहा है, चाहे वो अब हो चाहे वो उस समय हो 1971 में। तो गरीबी को मुख्य में रखकर अगर उसको ठीक करने के लिए कहा जाता है किसी भी चुनाव के समय, तो ये क्या है, बहुत सारे जो गरीब वर्ग में जितने भी व्यक्ति आते हैं उन्हें आकर्षित किया जाता है। गरीबी क्या है, बहुत अधिक है हमारे भारत में, तो उसी को मुख्य में रखकर इंदिरा गांधी ने अपना जो नारा है गरीबी हटाओ का नारा दिया, जिससे काफ़ी लोग प्रभावित हुए, जिसके कारण क्या है, नागरिकों में उत्साह भर गया। उन्हें लगा कि अगर इंदिरा गांधी आएगी तो वो क्या करेगी, गरीबी को दूर करेगी, गरीबी को हटाएगी। तो वो उत्साहित हो गए और एक आशा का जो माहौल था वो पूरे भारत देश में फैल गया। देश भर में जो ये नारा था वो काफ़ी प्रसिद्ध हुआ था। इसके कारण क्या है, इंदिरा गांधी को, क्योंकि इससे इंदिरा गांधी के चुनाव जीतने के बाद उसका एक उद्देश्य यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है। तो ये जो था इसके कारण भी इंदिरा गांधी क्या है, 1971 का जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें उसे विजय प्राप्त हुई थी। अब देखिए दूसरा कारण के अंदर आता है 1967 के जो चुनाव के बाद कई राज्यों में क्या हुआ था, संविदा सरकार बनी थी। संविदा सरकार का मतलब होता है मिली जुली सरकार, यानी कि काफ़ी सारी जो पार्टी है वो मिलजुल कर क्या है सरकार बनाती हैं। तो संविदा सरकार बनी थी नाइनटीन सिक्सटी, 1967 के चुनावों के बाद। परंतु जो ये संविदा सरकार थी वह ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाई थी, क्योंकि इसका कारण था क्योंकि अलग-अलग जो पार्टियों के अलग-अलग जो सरकार मिलजुल कर सरकार बनती है तो उसमें विभिन्न विच-, जो विचारधारा होती हैं नेताओं की वो भी अलग-अलग होती है, तो उसमें मतभेद के कारण के ये सरकार नहीं चल पाई थी। और जो लोग, जो ये सरकार बनी थी 1967 के बाद, तो वो कामयाब नहीं हो पाई थी, उसने अपना कार्यकाल पूर्ण नहीं किया था, अधूरा छोड़ दिया था।
तो इसी कारण जो लोग, जो जो भी नागरिक है उनके मन में ये बात आ गई कि देश को चलाने के लिए एक मजबूत सरकार की ज़रूरत है। इसके कारण जो इंदिरा गांधी की सरकार है उसे क्या है, लोकसभा चुनाव 1971 में विजय हासिल हुई थी। तीसरा कारण था इंदिरा गांधी की नीतियाँ। जो इंदिरा गांधी की नीतियाँ हैं, इंदिरा गांधी ने बहुत सारी जो नीतियाँ हैं वो अपनाई इस चुनाव को जीतने के लिए, जिसके अंतर्गत है जब चुनाव आते हैं तो उसके आसपास आपने देखा होगा कुछ नीतियाँ लागू की जाती है जिससे कि हम सभी लुभान्वित हो सकें और उस पार्टी को जिता सकें। इसी प्रकार इंदिरा गांधी ने क्या किया, जो नीतियों के अंदर अपनी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, यानी कि बहुत सारे जो बैंक हैं उनका राष्ट्रीयकरण किया, प्रीवी प्रेस जैसी की समाप्ति की। इसी तरीके से और भी बहुत सारी जो नीतियाँ थी आम जनता को लुभा सकती थी, आम जनता को काफ़ी पसंद थी, ऐसी नीतियों को क्या किया इंदिरा गांधी ने लागू किया, जिससे कि इसे फ़ायदा भी हुआ। 1971 का जो लोकसभा का चुनाव था उसमें इंदिरा गांधी की पार्टी को क्या है सीधे तौर पर इससे फ़ायदा मिला था, यानी कि वोट प्राप्त हुए थे जो ये नीतियाँ लागू की थी। तो ये दो तीन नीतियाँ हैं, इनकी आपको नाम याद रखने हैं। अगला है इसका इंदिरा गांधी का आकर्षक व्यक्तित्व तथा भाषण कला। इंदिरा गांधी के अंदर एक आकर्षक व्यक्तित्व था, या तो ये कहा जाए कि इंदिरा गांधी नेहरू की बेटी हैं, बेटी थी, इसीलिए इंदिरा गांधी के इंदिरा गांधी की छवि के अंदर जो नागरिक हैं वो नेहरू की छवि देखते थे और नेहरू जो हैं एक लोकप्रिय नेता के तौर पर थे और लगातार चुनावों में जीतते रहे थे। जब से भारत में जब से ये जब से भारत आज़ाद हुआ था और ये सरकारें बननी शुरू हुई थी तभी से नेहरू क्या है जीतते रहे थे अपने मरते दम तक। तो इसलिए जो इंदिरा गांधी है उनके अंदर नेहरू की छवि भी देखी जाती थी। इसके साथ साथ उनका जो भाषण था वो भी क्या था, बड़ा लोकप्रिय था, क्योंकि जो भाषण देने की कला है इंदिरा गांधी के अंदर वो बहुत ही आकर्षक ढंग से भाषण दे सकती थी, बहुत ही एटीट्यूड के साथ दे सकती थी, जो एक भाषण देने वाले के अंदर होना चाहिए। तो बहुत बार जो बातें लिखी जाती हैं उनसे ज़्यादा अगर कोई आपको उस बात को पढ़कर सुनाता है तो वो आपको और ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं, क्योंकि भाषण देने के तरीके में उनका व्यक्तित्व, उनके बोलने का तरीका, उनके भाव, हर चीज़ हमें प्रकट होती है। तो इसके कारण भी क्या हुआ, जो जनता है भारत देश की वो क्या है इंदिरा गांधी से खुद को जुड़ा हुआ समझने लगी। इसी कारण क्या है उन्होंने इंदिरा गांधी को जिताया। इस और एक और कारण है इंदिरा गांधी का 1971 के चुनाव में जीतने का, वो है कमज़ोर विपक्ष, यानी कि जो उस समय विपक्ष था वो क्या था, काफ़ी कमज़ोर था। विपक्ष के पास ऐसा कोई भी, जैसे कि इंदिरा गांधी के पास एक बहुत ही बड़ा जो एजेंडा था, क्या था, गरीबी हटाने का, और इसी के तहत क्या हुआ, ये नारा प्रसिद्ध भी हो गया था और जो जनता है उन्होंने वोट भी दिया था इंदिरा गांधी को। पर जो विपक्ष था उसके पास एक खास जो एजेंडा है वो नहीं था, जिसके कारण जब किसी के पास कुछ करने का उद्देश्य नहीं होता है, एजेंडा नहीं होता है, तो हम उसे जिताकर क्या करेंगे जब हमें उससे कुछ प्राप्त नहीं होगा, इसी कारण। और जो विपक्ष में जो इंदिरा विपक्ष ने केवल ना एक ही नारा दिया उस समय, इंदिरा हटाओ। तो इंदिरा हटाओ इसका मतलब क्या है कि इंदिरा जो गांधी है उसे वोट ना दो, हमें वोट दो, इंदिरा को हटा दो। तो इससे तो जनता को कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर इंदिरा गांधी हट जाएगी। इंदिरा गांधी तो उन्हें इतनी सारी जो नीतियाँ हैं, साथ ही साथ उनके पास एजेंडा भी था, तो इसलिए जो नागरिक हैं वो इंदिरा गांधी से ज़्यादा आकर्षित थे, ज़्यादा उनकी तरफ अपने अपने आप को जुड़ा हुआ समझते थे, ना कि विपक्ष को, क्योंकि विपक्ष के पास ना तो कोई एजेंडा था और ना ही कोई अच्छा खासा नारा था, नीतियाँ थीं। तो इस इन कुछ कारणों से जो ये इंदिरा गांधी 1971 के चुनाव में जीती थी। अब अगला क्वेश्चन था, वैश्वीकरण का विश्व पर क्या आर्थिक प्रभाव पड़ा। तो विश्व पर जो आर्थिक प्रभाव पड़ा है वैश्वीकरण का, जब से वैश्वीकरण लागू हुआ है, जब से वैश्वीकरण को अपनाना शुरू कर दिया है, तो वैश्वीकरण के प्रसार के कारण विश्व में जो आर्थिक प्रभाव है उसका वो बताना है। तो अब देखो, आर्थिक प्रभाव के अंदर हमें सकारात्मक प्रभाव भी यहाँ पर बताने हैं और नकारात्मक प्रभाव भी। अगर आपको केवल सकारात्मक आते हैं तो कोई बात नहीं, आपको छः पॉइंट सकारात्मक बता देने हैं, इससे भी आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर केवल आर्थिक प्रभाव पूछे हैं। पर अगर इस आंसर को सही से करने का जो ढंग है वो यही होगा कि जो वैश्वीकरण के आर्थिक प्रभाव पूछे, जिसमें आपके सही प्रभाव और गलत प्रभाव, यानी कि अच्छे प्रभाव और बुरे प्रभाव दोनों आएंगे, क्योंकि कभी भी किसी चीज़ का केवल एक पक्ष नहीं होता है, दोनों पक्ष होते हैं। इसलिए इसका आर्थिक प्रभाव के अंतर्गत आपको सकारात्मक और नकारात्मक दोनों लिखना होगा। अब देखो इसके सकारात्मक प्रभाव क्या होंगे, इसके सकारात्मक प्रभाव क्या हुए हैं जब से वैश्वीकरण, पूरे वैश्वीकरण का प्रसार हो चुका है। इससे क्या हुआ, वैश्वीकरण को सबसे पहले समझते हैं हम। वैश्वीकरण का मतलब है कि विश्व की अर्थव्यवस्था क्या है, अब खुल चुकी है, मतलब हर देश ने अपने द्वार खोल दिए हैं। किसके लिए? कोई भी बाहर से आकर हमारे देश में वस्तुओं को बेच सकता है, निवेश कर सकता है। इसके साथ साथ वैश्वीकरण केवल वस्तुओं का, वस्तुओं का प्रसारण नहीं है, इसके साथ साथ वैश्वीकरण क्या है? वैश्वीकरण किसी भी संस्कृति का प्रसार होना, किसी भी विचारधारा का प्रसार होना, किसी भी चीज़ का प्रसार होना, या यहाँ तक कि जो लोग हैं वो एक स्थान से, एक देश से दूसरे देश में जाते हैं तो वो भी वैश्वीकरण के अंतर्गत ही आता है। तो वैश्वीकरण की परिभाषा मुख्यतः यही तक सीमित है। अब देखिए वैश्वीकरण जो है उसके कारण जो आर्थिक प्रभाव पड़े हैं वो सबसे बड़ा प्रभाव ये पड़ा है, जब वैश्वीकरण के द्वारा एक देश को दूसरे देश के साथ जोड़ दिया जाता है तो एक देश के जो संसाधन हैं उन्हें क्या किया जा सकता है, दूसरे देश में रखने की अनुमति मिल जाती है। यानी कि अब एक देश के जो संसाधन है वो क्या है, दूसरा देश भी उसका लाभ उठा सकता है, जिससे वो अपनी अर्थव्यवस्था में सुधार कर सकता है। इसके साथ साथ जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश निवेश है यानी कि एफडीआई और तकनीकी नवाचार को बढ़ावा मिलता है, बढ़ने में मदद मिलती है इन।
जो तकनीकी नवाचार है उसके कारण भी क्या है, अर्थव्यवस्था को बढ़ने में मदद मिलती है। अब ये प्रत्यक्ष निवेश, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो है यानी कि एफडीआई, इसमें क्या होता है, जब दूसरे देश की कंपनी हमारे देश में यानी किसी दूसरे देश की कंपनी किसी दूसरे देश में क्या करती है, निवेश करती है, तो उसे क्या कहा जाता है, एफडीआई कहा जाता है। और इसके कारण क्या होता है, एक देश की जो बुनियादी ढांचा है वो और भी ज़्यादा बेहतर हो जाता है और इससे क्या होता है, विकास को भी बढ़ावा मिलता है। इसके साथ साथ जो तकनीकी नवाचार है वो क्या है, तकनीकी नवाचार यानी कि जो तकनीकों में जो हर दिन परिवर्तन होता रहता है, हर दिन उसमें नई तकनीकों के और अलग-अलग तरीके आ जाते हैं, जिसके कारण क्या है, कोई भी देश अपनी अर्थव्यवस्था को और ऊंचा उठा सकता है। तो ये केवल अब ये नहीं है कि भारत में किसी नई तकनीक की खोज हुई है तो भारत तक सीमित रहेगी। अगर भारत के जो जिसने भी इस तकनीक की खोज की, अगर वह किसी और को बताना चाहता है देश में, तो वहाँ तक उस तकनीक को पहुँचाया जा सकता है। तो इससे क्या है, दूसरे देश भी अपनी अर्थव्यवस्था को बढ़ावा, अपनी अर्थव्यवस्था के विकास में भी क्या है, इस वैश्वीकरण से क्या है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा रही है। अब बात के, अब बात करते हैं नकारात्मक प्रभाव की। तो नकारात्मक प्रभाव क्या था इसका? नकारात्मक प्रभाव ये रहा है, अभी तक अगर इसका एनालाइज किया जाता है तो ये रहा है कि वैश्वीकरण के कारण क्या है, जो घरेलू उद्योग है उसे नुकसान पहुंचा है। जैसे कि अगर भारत, अगर बात की जाए भारत की, जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय भारत एक तो कृषि पर निर्भर था, यानी कि भारत किसी से व्यापार नहीं करता था, और साथ ही साथ हस्तकला जो है वो भारत उससे क्या करता था, वस्तुओं का निर्माण करता था, यानी कि भारत के पास ज़्यादा मशीनें नहीं थी। तो यानी कि जो भारत है वो घरेलू उद्योग ज़्यादा करता था, बड़े-बड़े उद्योग के स्थान पर घरेलू उद्योग थे। हर घर में, हर घर में क्या है, उद्योग होते थे, छोटे-छोटे उद्योग, उनमें अपने ही परिवार के सदस्य मिलकर क्या है, वस्तुओं का निर्माण करते थे। वो क्या होता है, घरेलू उद्योग होता है। तो जब अगर वैश्वीकरण, अगर वैश्वीकरण का जब से प्रसार हुआ है, जब से क्या है, बाहरी वस्तुएं अगर हमारे देश में आती हैं तो इससे क्या हो रहा है, जो घरेलू उद्योग है उसे क्या है, हतोत्साहन मिल रहा है, यानी कि प्रोत्साहन के स्थान पर उन्हें हतोत्साहन किया जा रहा है। क्योंकि अगर जो घरेलू उद्योग होते हैं वो काफ़ी छोटे होते हैं, काम करने में भी उन्हें काफ़ी टाइम लगता है, अगर तो इससे जो वस्तुओं का उत्पादन है वो भी बहुत कम गति से होगा। पर अगर बाहर से कोई वस्तु आ रही है, वो भी बड़ी मात्रा में आ रही है, और इसके साथ साथ जो उसकी गुणवत्ता है वो भी अच्छी होगी अगर वह मशीनों से बनेगी, और साथ ही साथ प्राइस भी कम होगा, कीमत भी कम होगी। पर जो घरेलू उद्योग में ज़्यादातर हस्तकला होती है तो उसमें अगर हम अपनी मेहनत लगाकर कोई काम कर रहे हैं तो हम चाहते हैं जितनी हमने मेहनत लगाई है उतना हमें मिले।
तो इसलिए उसका प्राइस भी ज़्यादा होता है, घरेलू उद्योग की वस्तुओं की कीमत भी ज़्यादा होती है। तो इसके कारण क्या है, जो लोग हैं, जो नागरिक हैं, वो किसे लेना पसंद करेंगे, जिसकी जो क्वालिटी में अच्छी हो, जो उन्हें ज़्यादा मात्रा में मिल सकती हो और साथ ही साथ जो कीमत है उसकी ज़्यादा हो, जो कीमत है उसकी कम हो। तो इसलिए जो घरेलू उद्योग में जो भी उत्पादन हो रहा है उसे ना खरीदने के बजाय बाहर से कोई वस्तु आती है प्रचुर मात्रा में उसे खरीदा जाता है। तो इससे जो घरेलू उद्योग है उसे क्या है, बहुत ही ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव उनके ऊपर पड़ा है। जैसे कि अगर यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अन्य देशों में स्थापित करना शुरू करती हैं। जैसे कि अभी मैंने बताया वही बात यहाँ पर बताई गई है। घरेलू देश उनसे प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकते, क्योंकि घरेलू देश क्या होते हैं या फिर घरेलू उद्योग क्या होते हैं, वो काफ़ी छोटे छोटे होते हैं, उनके पास पूंजी इतनी नहीं होती। पूंजी के अंदर आपके पैसे भी आ जाएंगे और साथ ही साथ आपकी मशीनें भी आ जाएंगी, तो इतनी नहीं होती उनके पास। जब विकसित देश अपने लाभ के लिए दूसरे देशों में क्या कर रहे हैं, कुशल लोगों और संसाधनों को खींचते हैं। यानी कि कोई बहुराष्ट्रीय कंपनी मान लीजिए भारत में स्थापित करती है अपन अपना जो कारोबार है भारत में स्थापित करती है और उसके पास पूंजी भी बहुत अधिक है और श्रमिक भी बहुत अच्छे हैं, कुशल है, तो भारतीय जो लोग हैं वो वस्तु खरीदते हुए वो ये नहीं देखेंगे कि हमारे भारत की निर्मित वस्तु है या फिर ये उस बहुराष्ट्रीय कंपनी की निर्मित वस्तु है। उन्हें जो वस्तु सही टाइम पर मिलेगी, कम कीमत में मिलेगी, उसी को लेंगी। तो इससे क्या है, जो घरेलू उद्योग है उसे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो ये हो गया। और भी कोई अगर कोई पॉइंट हो तो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। अगला देखिए, वैश्वीकरण की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। यानी कि वैश्वीकरण के कारण जो वैश्वीकरण जो है उसकी कुछ विशेषताएं हैं उसे बताना है हमें। तो वैश्वीकरण का अगर आपको अर्थ आता है तो इसकी जो विशेषताएं वो काफ़ी मुश्किल नहीं है। ये जो चैप्टर है हमसे जुड़ा हुआ है, हम हर दिन इससे हम निकलते हैं, गुजरते हैं। राजनीति जो है, राजनीतिक विज्ञान, वो जो हम सब्जेक्ट पढ़ते हैं वो हम डेली लाइफ में भी उसे महसूस करते हैं, हमारे आसपास घटित हो रहा है। ऐसा नहीं है हम किसी दूर दराज का कोई विषय पढ़ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो जो वैश्वीकरण है, अगर आप इसको इसका अर्थ समझ में आ चुका है जो भी मैंने आपको बताया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसकी विशेषता आसानी से लिख सकते हैं। जैसे कि वैश्वीकरण के द्वारा क्या होता है, जो देश का, किसी भी देश की जो विचारधारा है, संस्कृति है, जो लोग हैं काम के सिलसिले में जाते हैं दूसरे देश में, और साथ ही साथ जो तकनीक हो गई या फिर कोई नॉलेज हो गई या फिर इसके साथ साथ जो वस्तुएं हैं वो एक देश से दूसरे देश में पलायन करती है, उसे ही वैश्वीकरण कहा जाता है। तो इससे क्या हो रहा है, इससे वैश्वीकरण के द्वारा जो आपसी जुड़ाव है देशों के बीच में उसे बढ़ोतरी मिल रही है, उसे बल मिल रहा है, विशेष बल। क्योंकि अगर किसी देश की जो ये सारी चीज़ें हैं वो दूसरे देश में पलायन करती है तो ये तो जुड़ाव हुआ ना उस देश के साथ।
तो जुड़ाव में बढ़ोतरी मिल रही, बढ़ोतरी हो रही है। उसके साथ साथ मित्रता में बढ़ोतरी होगी। अगर दूसरे देश के साथ व्यापार करेंगे आप तो मित्रता में बढ़ोतरी होगी। अगला, आपसी जुड़ाव से हितों में अंतर विरोध समाप्त हुआ, यानी कि आपसी जुड़ाव हो रहा है वैश्वीकरण के कारण, एक देश का दूसरे देश के साथ जो मिलन हो रहा है, जो जुड़ाव हो रहा है, उसके कारण क्या है, जो अंतर विरोध उनके बीच में कभी भी है, किसी बात को लेकर है, उसको क्या है, उसकी समाप्ति हो जाती है। अगर हम किसी के फ्रेंड बन जाते हैं, मित्र बन जाते हैं, तो हमारे जितने मनमुटाव थे उसके प्रति वो सारे के सारे समाप्त हो जाते हैं। यही यहाँ पर बताया है। तो इससे क्या है, विश्व में शांति फैलने की जो संभावना है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि अगर सभी देश किसी न किसी लालच के कारण एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, किसी न किसी हित के कारण एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, तो क्या होगा, इससे जो वो हमेशा आपस में बनाने की सोचेंगे, ना कि बिगाड़ने की। और इससे क्या होगा, वे कभी भी युद्ध करने की जो संभावना है वो बहुत ही कम रहेगी, लड़ाई झगड़ा बहुत ही कम होगा। जब आपको किसी की ज़रूरत होती है तो आप उसे बहुत मीठा मीठा बोलते हैं, बहुत अच्छे से बनाए रखते हैं। जैसे ही ज़रूरत ख़त्म होती है उनसे हम मतलब, बहुत सारे ऐसे होते हैं जैसे ही ज़रूरत ख़त्म होती है उनसे मतलब तोड़ देते हैं। पर इसे अगर आप देखें तो ये एक कॉमन चीज़ निकल कर आती है जिससे जिससे हमें ज़रूरत होती है उनसे हम अच्छे से बात करते हैं, अच्छे से उनके साथ बिहेव करते हैं। इसी तरीके से अगर देश को देखा जाए तो देशों में भी क्या होता है, अगर भारत का किसी देश के साथ अच्छा संबंध है, उसकी ज़रूरत है अच्छी, तो वो उससे संबंध अच्छे बनाए रखेगा, उसे भारत को अगर उससे कुछ फ़ायदा हो रहा है तो। तो यही चीज़ यहाँ पर बताई हुई है और इससे क्या युद्ध होने की संभावना कम रहती है। अगला, आपसी जुड़ाव से एक संस्कृति की जो विचारधारा है वो दूसरी संस्कृति, दूसरी जो संस्कृति है उसमें आसानी से स्वीकारी जा सकती है या फिर मिल जाती है जाकर, यानी कि किसी भी देश में कोई भी संस्कृति है वो बाहरी देश क्या है उसे अपना सकता है, विश्व का कोई भी देश उसे अपना सकता है वैश्वीकरण के कारण। जैसे कि इसका एग्जाम्पल लिया जाए तो जो अमेरिका में जो मैकडोनल्ड्स है वो क्या है, अब भारत के हर स्थान पर जगह जगह पर खुले हुए हैं। तो ये तो संस्कृति अपनानी हुई ना। इसके साथ साथ जो वेस्टर्न कल्चर है, हमने क्या है, भारतवासियों ने वेस्टर्न कल्चर को अपना लिया है बहुत अच्छे से और हम उनकी विचारधारा पर भी चलते हैं। तो यानी कि जो संस्कृति का जो आदान प्रदान कहा जा सकता है, आदान प्रदान भी नहीं कहा जाएगा, आदान प्रदान का मतलब होता है कुछ उनकी हम अपना ले, कुछ हमारी वो अपना ले। पर यहाँ पर तो पलायन हो रहा है कि हम उनकी अपना रहे हैं, हमें नहीं पता कि वो हमारे अपनाएंगे या नहीं अपनाएंगे, पर हम उनकी जो विचारधारा है, उनकी जो संस्कृति है उसे अपना रहे हैं। तो इसमें जो संस्कृत संस्कृतियों में अंतर्क्रिया हो रही है, इसे अंतर्क्रिया कहा जाता है, यानी कि जो संस्कृति है वो क्या है, किसी भी एक देश की जो संस्कृति है, जो विचार है, वह दूसरी संस्कृति में जाकर मिल जाते हैं।
तो ये हुआ। अब देखिए वैश्वीकरण प्रवाहों में गतिशीलता को, वैश्वीकरण है वो प्रभावों में क्या करिए, गतिशीलता को बढ़ाती है और रूढ़िवादिता को समाप्त करती है। यानी कि जो भी विचारधारा हमारी बहुत पुरानी बनी हुई आ रही है, चाहे वो किसी भी बात को लेकर क्यों ना हो, रूढ़िवादिता मतलब यही होता है कि एक रूढ़ी चली हुई आ रही है, एक विचारधारा चली हुई आ रही है, हमारे मन मस्तिष्क में ये बिठा दिया गया है, ये जो चीज़ है इसके प्रति हमारी विचारधारा यही रहेगी। पर अब जैसे ही वैश्वीकरण जो है उसका प्रसारण हुआ है और इससे बाहरी जो विचारधारा है उसका प्रवेश हो रहा है हमारे देश में, तो इससे क्या हो रहा है, जो हमारी रूढ़िवादिता थी उसे कहीं ना कहीं टक्कर दे रही है वो विचारधारा, और हम उस विचारधारा को समझते हुए, अपनाते हुए उस रूढ़िवादिता को ख़त्म करते हुए जा रहे हैं। तो इससे भी फ़ायदा हो रहा है। हम आप सभी ने देखा होगा जो पुराने समय में जो भी प्रथाएं चली आ रही थी, जो भी रूढ़िवादिता थी, वर्तमान में आकर वो ख़त्म होती जा रही है। सबसे बड़ी रूढ़िवादिता क्या थी, महिलाओं को घर की चार दीवारी के अंदर रहना चाहिए। अगर वर्तमान में देखा जाए तो महिलाएं क्या है, अब बहुत आगे निकल चुकी हैं। महिलाओं को अब चार दीवारी में रोकना असंभव है। अगला इसका पॉइंट देखिए, वैश्वीकरण उदार पूंजीवादी व्यवस्था को बढ़ावा देती है। जो वैश्वीकरण है वो क्या है, उदार पूंजीवादी व्यवस्था, यानी कि जो पूंजीवादी व्यवस्था है उसे बढ़ावा देती है। इसमें जो पूंजीवादी है यानी कि अपना लाभ कमाने के लिए जिस वस्तु का उत्पादन करना है उसी का करेंगे, केवल अपना लाभ देखा जाता है पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत। तो इसके द्वारा, वैश्वीकरण के द्वारा जो पूंजीवादी व्यवस्था है उसको बढ़ावा मिल रहा है तथा जो व्यक्ति को अपनी समुचित विकास का आधार प्रदान करती है, यानी कि जो व्यक्ति है उसका अपना विकास कहाँ से कैसे कर सकता है उसका भी आधार क्या है, अब वैश्वीकरण पर आधारित हो चुका है। इसके साथ साथ वैश्वीकरण साझा बाजार को बढ़ावा देती है। साझा बाजार यानी कि मिलजुल कर, साझा मतलब तो यही होता है शेयर करके, साझा करके, तो साझा बाजार उपलब्ध हो रहा है। यानी कि अब जो भारत देश है उसमें केवल भारत की वस्तुएं नहीं हैं भारत बाजार में, अब भारत के बाजार में अनेक देशों की, विश्व के अनेक देशों की वस्तुएं बिकती हैं। तो ये साझा बाजार हुआ ना, हर देश के लिए एक अलग से बाजार, अपने देश के साथ साथ अलग भी एक बाजार जो है उसे उपलब्ध हो रहा है उन्हीं वस्तुओं को बेचने के लिए। तो इससे प्रॉफिट होता है और अर्थव्यवस्था में क्या होती है, उसमें इंक्रीज होती है हमारी अर्थव्यवस्था, वो उसमें भी क्या होती है, ग्रोथ होती है। अगला, वैश्विक सहयोग, वैश्विक समस्याओं का समाधान, वैश्विक मुद्दे, वैश्विक आदान प्रदान इसकी महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। वैश्वीकरण के कारण क्या हो रहा है, जो वैश्विक सहयोग है, वैश्विक सहयोग का मतलब विश्व में जो सहयोग की भावना है वो और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और इसके कारण क्या हो रहा है, वैश्वीकरण के कारण जो वैश्विक समस्याएं हैं, जो मिली जुली जो समस्याएं हैं, जैसे कि ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग की जो समस्या है वो केवल हमारे भारत की समस्या नहीं है। ऐसा नहीं है ग्लोबल वार्मिंग केवल भारत की समस्या। अगर भारत जो विश्व में जितने भी देश हैं अगर वो सहयोग करेंगे तो उसे कम कर सकते हैं। इस तरीके की जो समस्याएं होती है वो विश्व की होती हैं और इसे मिलजुल कर ही इसे मिलजुल कर ही इससे निपटाया जा सकता है। तो इसमें अगर वैश्वीकरण के कारण क्या हो रहा है, जो लोग, जो देश हैं वो एक दूसरे से जुड़ रहे हैं, तो इन समस्याओं को भी मिलजुल कर इनका समाधान किया जाता है। इसके साथ साथ जो वैश्विक मुद्दे हो गए, बहुत सारे जो वैश्विक मुद्दे होते हैं, जो वैश्विक आदान प्रदान होता है, ये सभी भी क्या है वैश्वीकरण के कारण संभव हो सका है। तो इसके साथ ही आपका जो sample paper है वो कंप्लीट होता है और आपके ये कितने क्वेश्चन है, थर्टी वन क्वेश्चन से भी ज़्यादा जो, क्योंकि और भी किए हमने, ऑप्शन वाले भी किए हैं, तो वो सारे क्वेश्चन आपके तैयार होते हैं। अगर आपने इसे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। और अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। और अगर नहीं लगता है पढ़ाने का तरीका अच्छा तो मुझे आप बताइए कि मेरी कहाँ पर कमी है। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और कमेंट करके बता सकते हैं कि कैसी लगी वीडियो। Thank you.